आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Good morning students. तो हमें क्या करना है, choose the incorrect one from the following. तो चलो इनमें से इनकरेक्ट ढूँढने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले बोला इलेक्ट्रिकल फोर्सेस जो होती हैं हमारे पास, electrical forces can be attractive और रिपल्सिव इन नेचर। क्या ये बात ट्रू है? हाँ, इतनी बात तो ट्रू है, क्योंकि हमें पता है अगर लाइक चार्जेस मेरे पास अवेलेबल हैं, ठीक है, तो इनके बीच में जो इलेक्ट्रिकल Force होती है ये इनको रिपेल करवाती है, है ना, like charges repel each other. और इन केस अगर ये दोनों अपोजिट हैं, यानी कि एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है, तो ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, क्योंकि unlike charges attract each other. तो ये बात यहाँ तक तो करेक्ट है। And are short range forces, तो ये बात गलत बोली हुई है कि जो इलेक्ट्रिकल फोर्सेस होते हैं ना, ये लॉन्ग रेंज फोर्सेस में आते हैं, ठीक है। आप खुद नोटिस करोगे कि आप, अ, अपने अगर बालों पे किसी कॉम को रब करते हो तो उससे आप स्मॉल बिट्स ऑफ पेपर को उठा पाते हो, है ना। तो स्मॉल बिट्स ऑफ पेपर और उस कॉम के बीच में थोड़ा सा क्या है, इलेक्ट्रिकल Force है, राइट, क्योंकि आपके कॉम में चार्जेस हैं और चार्जेस जो हैं ये अनचार्ज पार्टिकल को अट्रैक्ट करती हैं, ठीक है। तो इसने अट्रैक्शन किया लेकिन कुछ सेंटीमीटर्स तक करके दिखा दिया, है ना। और अगर आप बात करो इसके अलावा, तो इसके अलावा क्या कर सकते हो आप, चार्जेस अगर बढ़ा दोगे तो इनके बीच में फोर्सेस, अ, काफ़ी ज़्यादा होते जाएँगे, ठीक है। तो जैसे जैसे आप Force बढ़ाते जाओगे, जैसे जैसे चार्जेस बढ़ाओगे, वैसे वैसे Force और लंबी दूरी तक चल जाएगा। तो ये लॉन्ग रेंज Force है, तो इनकरेक्ट वन तो हमें यहीं मिल गया। फिर हम बाकी भी देख लेते हैं, कोई और इनकरेक्ट तो नहीं है इसमें। Gravitational forces are attractive in nature and they are long range forces. हाँ यार, ये बात बिल्कुल सही है कि जो ग्रेविटेशनल फोर्सेस हैं ये अट्रैक्टिव ही होते हैं हमेशा नेचर। आप सोच के देख सकते हो, अगर आप जंप करते हो तो आप वापस धरती पे गिरते हो ना, धरती आपको रिपेल नहीं करती कभी भी। और ये लॉन्ग रेंज है, हाँ बिल्कुल यार, सन ने अर्थ को पकड़ रखा है, मिलियंस ऑफ किलोमीटर्स का अंतर है सन और अर्थ की दूरी में, और सन को मिल्की वे गैलेक्सी ने पकड़ा हुआ है। अब ये गैलेक्सी में बहुत मिलियंस ऑफ मिलियंस ऑफ, अ, किलोमीटर्स की दूरी है, तो ये बहुत लॉन्ग रेंज फोर्सेज हैं, ठीक है। अगली बात करते हैं, magnetic field lines can not, magnetic lines of force can not exist with a single magnetic pole. हमें बात पता है सिंगल मैग्नेटिक पोल ही एग्जिस्ट नहीं करता, जहाँ अगर आपको नॉर्थ पोल दिखेगा तो आसपास साउथ पोल होगा ही होगा, ठीक है। तो कभी magnetic force of line exist कर सकती है क्या सिंगल मैग्नेटिक पोल के साथ? नहीं। और इसने बोला कैन नॉट, तो भाई सही बात बोल रहा है। लास्ट है, the energy of flowing water is used to produce necessary force for running a generator to produce electric current. यार ये बात भी बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि जब मैं इलेक्ट्रिकल, अ, मुझे इलेक्ट्रिकल एनर्जी जनरेट करनी होती है हाइड्रो पावर प्लांट में, तो क्या होता है, फ्लोइंग वाटर, पानी गिर रहा होता है, इस गिरते हुए पानी के रास्ते में मैं एक टरबाइन रख देता हूँ, और इस टरबाइन के साथ जुड़ा होता है क्या, एक एसी जनरेटर, ठीक है। एसी जनरेटर में इसके टरबाइन के घूमने से इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन हो जाता है। तो अगेन इसमें किसका यूज हो रहा है, energy of flowing water use हो रही है, तो ये बात भी करेक्ट है। तो हमारी जो इकलौती बात इसमें इनकरेक्ट है वो है ऑप्शन नंबर 1।
Class 6 से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।